हार्दिक पांध्या को इस महीने के अंत में दो टी 20 आई में आईरलेंड के खिलाफ चैन समिती द्वारा नामित 17 सदस्य टीम का कप्तान नियुक्त किया गया है जिसमें राहुल त्रिपाथी के लिए पहली कॉल अप और संजू सैमसन की वापसी हो चुकी है या भारत की टेस टीम के नियमित सदस्यों की अनुपस्तिती से विशिष्ट है जो एजबेस्टन में पुननिर्धारित पांचवे टेस्ट की तैस्ट की तयारी के लिए सीधे इंग्लेंड जाएंगे पांध्या को उपकप्तानी के रूप में पदोननत किया गया था और उन्होंने दक्षन अफ्रीका के खिलाफ चल रही श्रिंखला में रिशब पंत के उपकप्तान के रूप में काम किया है क्योंकि मूल कप्तान केल राहुल कमर की चोट के कारण बाहर हो गये थे 28 वर्ष ये ने हाल ही में IPL में अपने खिताब जीतने वाले डेब्यू सीजन में गुजराथ टाइटन्स का नित्रित्व किया अनुभवी स्विंग गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार नित्रित्व समूह में पंड्या की समझ के रूप में काम करेंगे डक्षन अफ्रीका टी दोशून या आई खेलने वाले खिलाडियों में लेकिन आयरलेंड में असाइन्मेंट से चूकने वाले पंत और श्रेयस आयर शामिल हैं जो टेस्ट टीम के साथ तालमिल बिठाएंगे उनकी जगह सैंसन और त्रिपाठी हैं जिन्होंने IPL 2022 में बल्ले से शांदार सीजन का आनंग लिया सैंसन ने 147.24 एसार पर 374 रन बनाए और टूर्नामेंट के फाइनल में राजस्थान रोयल्स की कप्तानी की जबकि त्रिपाठी अन्यता भूलने वाले सीजन में अग्रनी रोशनी में से एक थे सन्राइजर्जर्ज हाइदराबाद ने 158.23 एसार पर 413 रन बनाए टीबी सेट अप में वापसी करने वाले सूर्य कुमार यादब भी हैं जो आईपेल के उत्तराद में और दक्षन अफ्रीका के खिलाफ श्रिंखला में बांग की मानस्पेशियों में चोट के कारण चुक गए थे भारत 26 और 28 जून को मेलहाइड में दो टीबीस खेलेगा VVS लाक्समन दोरे पर मुख्य कोच के रूप में काम करेंगे और उनकी सहायता शितांशु कोटक बल्लेबाजी कोच, सहराज बहुतुले गेंदबाजी कोच और मुनीश बालीक शेतरक्षन कोच करेंगे स्क्वाड मीहा हार्दिक पैंडिया कैप्टन, भुवनेश्वर कुमार, वाइस कैप्टन, इशान किशन, रुटुराज गायकवार, संजू सैंसन, सुर्य कुमार यादव, वेंकिट एशायर, दीपक हुडा, राहुल त्रिपाथी, दिनेश कार्तिक, विकेट कीपर, यु